हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं jharkhand update. दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो सेशन। और आज के इस वीडियो सेशन में हम जानेंगे objective प्रश्नों को, और यह objective प्रश्न India state of forest report 2019 से संबंधित है। तो आइए शुरू करते हैं यह वीडियो। दोस्तों आपको यह बता दें कि India state of forest report 2019 से संबंधित डिटेल वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाल रखा है और इस वीडियो में हम देखेंगे India state of forest report 2019 से संबंधित 30 इंपॉर्टेंट प्रश्नों को जो objective टाइप है। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। आज का पहला प्रश्न है India state of forest report 2019 अर्थात भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार Jharkhand का कुल वन क्षेत्र अर्थात फॉरेस्ट एरिया कितना स्क्वायर किलोमीटर है? Option A 13,611.41 square kilometre, option B 20,611.41 square kilometre, option C 23,611.41 square kilometre अथवा ऑप्शन डी 27,611.41 स्क्वायर किलोमीटर। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी 23,611.41 स्क्वायर किलोमीटर। आइए देखते हैं आज का दूसरा प्रश्न। दोस्तों आज का दूसरा प्रश्न है भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार Jharkhand का कुल वन क्षेत्र अर्थात फॉरेस्ट एरिया Jharkhand के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? 19.62%, 29.62%, 39.62% अथवा 49.62%। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 29.62%। अर्थात एरिया में बात करें तो यह कुल 23,611.41 वर्ग किलोमीटर है। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज का तीसरा प्रश्न। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार Jharkhand का कुल वनावरण एवं वृक्षावरण अर्थात टोटल forest कवर और ट्री कवर Jharkhand के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? Option A 32.95%, option B 29.62%, option C 33% अथवा ऑप्शन डी 35%। इस तीसरे प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए 32.95%। दोस्तों इसको अगर वर्ग किलोमीटर में बात करें तो यह 26,268 स्क्वायर किलोमीटर है अर्थात 26,268 स्क्वायर किलोमीटर। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज के चौथा प्रश्न को। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार 2017 से 19 के बीच Jharkhand में कितने वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र में वृद्धि हुई है?
Option A 50 square kilometre, option B 52.41 square kilometre, option C 58.41 square kilometre अथवा ऑप्शन डी 68.41 स्क्वायर किलोमीटर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 58.41 स्क्वायर किलोमीटर। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज का अगला प्रश्न। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार 2017 से 19 के बीच Jharkhand में कितने प्रतिशत वन क्षेत्र में वृद्धि हुई है? ऑप्शन ए वन क्षेत्र में वृद्धि की दर रही है पाँच प्रतिशत, वन क्षेत्र में वृद्धि की दर रही है नौ प्रतिशत, ऑप्शन सी वन क्षेत्र में वृद्धि की दर 10.25 परसेंट अथवा ऑप्शन डी वन क्षेत्र में वृद्धि की दर zero zero point two five percent. दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी वन क्षेत्र में वृद्धि की दर थी zero zero point two five percent. आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ISFR अर्थात India state of forest report 2019 के अनुसार Jharkhand में आरक्षित या संरक्षित वन अर्थात रिजर्व्ड फॉरेस्ट Jharkhand के कुल वन क्षेत्र अर्थात forest कवर का कितना प्रतिशत है? Option A 18.58 percent, option B 28.58 percent, option C 38.58 percent अथवा ऑप्शन डी 48.58 परसेंट। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए 18.58 परसेंट। अगर स्क्वायर किलोमीटर में बात करें तो यह 4387 स्क्वायर किलोमीटर है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ISFR 2019 के अनुसार Jharkhand में सुरक्षित वन अर्थात प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट Jharkhand के कुल वन क्षेत्र का कितना प्रतिशत है? Option A 18.28 percent, option B 21.28 percent, option C 51.28 percent अथवा ऑप्शन डी 81.28 परसेंट। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 81.28 परसेंट। और स्क्वायर किलोमीटर में बात करें तो यह 19,185 स्क्वायर किलोमीटर है। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है ISFR 2019 के अनुसार Jharkhand में अवर्गीकृत वन अर्थात अनक्लासिफाइड फॉरेस्ट Jharkhand के कुल वन क्षेत्र अर्थात forest कवर का कितना प्रतिशत है? Option A zero zero point one four percent, option B zero zero point nine four percent, option C zero two point one four percent अथवा option D zero five point one five percent. इसका उत्तर है option A zero zero point one four percent. Square kilometre में बात करें तो यह 33 स्क्वायर किलोमीटर है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज के अगले प्रश्न को। Jharkhand में ISFR रिपोर्ट 2019 के अनुसार प्रति व्यक्ति अर्थात पर कैपिटा वन का क्षेत्रफल निम्नलिखित में से क्या है?
Option A 1.079 hectare, 2.079 hectare, 3.079 hectare अथवा 0.079 हेक्टेयर। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी 0.079 हेक्टेयर, अर्थात लगभग 0.08 हेक्टेयर। आइए देखते हैं आज का प्रश्न नंबर 10। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार Jharkhand के किस जिले में सर्वाधिक वनावरण अर्थात फॉरेस्ट एरिया है? Option A Latehar, option B Paschimi Singhbhum, option C Purvi Singhbhum अथवा ऑप्शन डी सरायकेला खरसावां। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी पश्चिमी सिंहभूम। दोस्तों, अगर स्क्वायर किलोमीटर में बात करें तो यहाँ कुल वन है तीन हजार तीन सौ छियासठ दशमलव एक दो स्क्वायर किलोमीटर, अर्थात three three six six point one two square kilometre. आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार Jharkhand के किस जिले में प्रतिशतता के आधार पर सबसे अधिक वन क्षेत्र अर्थात फॉरेस्ट एरिया है? Option A Ramgarh, option B Hazaribagh, option C Dhanbad अथवा ऑप्शन डी लातेहार। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी लातेहार। परसेंटेज में बात करें तो यह 56.08% है। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन, ISFR 2019 के अनुसार Jharkhand के किस जिले में न्यूनतम वनावरण अर्थात फॉरेस्ट एरिया है? Option A Simdega, option B Dhanbad, option C Jamtara, option D Chatra. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी जामताड़ा, जहां लगभग 100.64 स्क्वायर किलोमीटर जंगल है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर 13। ISFR 2019 के अनुसार Jharkhand के किस जिले में प्रतिशतता के आधार पर सबसे कम वन क्षेत्र अर्थात न्यूनतम वन प्रतिशत है? ऑप्शन ए Purvi Singhbhum, option B Jamtara, option C Chatra अथवा ऑप्शन डी गोड्डा। इसका उत्तर है ऑप्शन बी जामताड़ा, 5.56% टोटल वन क्षेत्र है। ISFR 2019 के अनुसार Jharkhand के किस जिले में 2017 के मुकाबले वनावरण अर्थात फॉरेस्ट एरिया में कोई भी बढ़ोतरी दर्ज नहीं की गई है? Option A Gumla, option B Jamtara, option C Paschimi Singhbhum अथवा ऑप्शन डी रामगढ़। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी रामगढ़, अर्थात रामगढ़ जिले में कोई भी वन क्षेत्र में बढ़ोतरी नहीं हुई है। आइए देखते हैं आज का नेक्स्ट प्रश्न। ISFR 2019 के अनुसार Jharkhand के किस जिले में 2017 के मुकाबले फॉरेस्ट एरिया में सर्वाधिक बढ़ोतरी दर्ज की गई है? Option A Simdega, option B Chatra, option C Purvi Singhbhum अथवा ऑप्शन डी गढ़वा जिला। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी चतरा जिला, और यहाँ वन क्षेत्र में बढ़ोतरी हुई है 11.35 स्क्वायर किलोमीटर।
आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार Jharkhand का वह जिला जिसमें 2017 के मुकाबले वन क्षेत्र में सबसे अधिक नकारात्मक वृद्धि दर्ज की गई है, अर्थात निगेटिव वृद्धि दर्ज की गई है। Option A Sahebganj, option B Deoghar, option C Ranchi अथवा ऑप्शन डी बोकारो। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए साहेबगंज, जहां बढ़ोतरी minus zero zero point six five percent है, अर्थात यहां निगेटिव ग्रोथ दर्ज की गई है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज का प्रश्न नंबर 17। वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार Jharkhand में झाड़ियां अर्थात स्क्रब्स कितने स्क्वायर किलोमीटर में फैला है? Option A 188 square kilometre, option B 388 square kilometre, option C 488 square kilometre अथवा ऑप्शन डी 688 स्क्वायर किलोमीटर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 688 स्क्वायर किलोमीटर और यह लगभग Jharkhand के कुल क्षेत्र का 0.86% है। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार रक्षित वनों अर्थात प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट का सर्वाधिक विस्तार किस जिले में दर्ज किया गया है? Option A Purvi Singhbhum, option B Hazaribagh, option C Sahebganj, option D Bokaro. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी हजारीबाग। वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार अवर्गीकृत वनों अर्थात अनक्लासिफाइड फॉरेस्ट का सर्वाधिक विस्तार किस जिले में दर्ज किया गया है? Option A Ranchi, option B Koderma, option C Hazaribagh अथवा ऑप्शन डी साहेबगंज। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी साहेबगंज। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज का प्रश्न नंबर 20। Jharkhand गठन से अब तक राज्य के वन क्षेत्र में कुल वृद्धि दर्ज की गई है नौ सौ सैंतालीस वर्ग किलोमीटर, आठ सौ सैंतालीस वर्ग किलोमीटर, छह सौ सैंतालीस वर्ग किलोमीटर अथवा एक सौ सैंतालीस वर्ग किलोमीटर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए नौ सौ सैंतालीस वर्ग किलोमीटर अर्थात 947 स्क्वायर किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार Jharkhand का वन क्षेत्र भारत के कुल वन क्षेत्र का कितना प्रतिशत है? Option A 1.33%, option B 3.33%, option C 7.33%, option D 13.33%। इस 21वें नंबर प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी 3.33%। चलिए देखते हैं आज का अगला प्रश्न। ISFR 2019 के अनुसार वन क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से 36 राज्य व केंद्र शासित प्रदेशों में Jharkhand का स्थान निम्नलिखित में से कितना है? ऑप्शन ए 10वां, ऑप्शन बी 11वां, ऑप्शन सी 18वां अथवा ऑप्शन डी 20वां। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 18वां अर्थात एटीन्थ प्लेस पे Jharkhand है।
आज का नेक्स्ट क्वेश्चन, ISFR 2019 के अनुसार वन क्षेत्र के विस्तार के प्रतिशत के दृष्टिकोण से Jharkhand का देश के राज्यों में स्थान है। ऑप्शन ए दसवां, ऑप्शन बी बारहवां, ऑप्शन सी पंद्रहवां अथवा ऑप्शन डी उन्नीसवां। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए दसवां अर्थात टेंथ प्लेस। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, ISFR 2019 के अनुसार वन क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से Jharkhand का देश के राज्यों में स्थान है सातवां, नौवां, दसवां अथवा बारहवां। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बारहवां अर्थात ट्वेल्थ। ISFR 2019 के अनु, रिपोर्ट के अनुसार Jharkhand के किस जिले अथवा किन जिलों में जंगल घटा है? साहिबगंज, कोडरमा, सिमडेगा अथवा उपरोक्त सभी। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, अर्थात Jharkhand के साहिबगंज, कोडरमा और सिमडेगा जिले में जंगल घटा है। आज का 26वां नंबर प्रश्न है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक वनावरण यानी सर्वाधिक फॉरेस्ट एरिया वाले चार जिले क्रमशः हैं। ऑप्शन ए पूर्वी सिंहभूम, पाकुड़, कोडरमा, धनबाद। Option B Godda, Gumla, Palamu, Hazaribagh. Option C पश्चिमी सिंहभूम, लातेहार, चतरा, गुमला। ऑप्शन डी धनबाद, गढ़वा, गोड्डा अथवा देवघर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पश्चिमी सिंहभूम, लातेहार, चतरा और गुमला। चलिए देखते हैं सत्ताईसवां नंबर प्रश्न। क्षेत्रफल की दृष्टि से न्यूनतम वनावरण वाले चार जिले क्रमशः हैं। ऑप्शन ए धनबाद, पूर्वी सिंहभूम, पाकुड़, कोडरमा। Option B Godda, Gumla, Palamu, Hazaribagh. Option C Hazaribagh, Gumla, Palamu, Godda. Option D Jamtara, Deoghar, Dhanbad और पाकुड़। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी जामताड़ा, देवघर, धनबाद और पाकुड़। आज का अट्ठाईसवां नंबर प्रश्न है, प्रतिशतता के आधार पर सबसे अधिक वन क्षेत्र अर्थात सबसे अधिक फॉरेस्ट एरिया वाले चार जिले क्रमशः कौन है? Option A Latehar, Chatra, पश्चिमी Singhbhum, Koderma. Option B Garhwa, Dhanbad, Godda, Deoghar. Option C पश्चिमी सिंहभूम, गढ़वा, धनबाद, देवघर अथवा ऑप्शन डी गढ़वा, धनबाद, गोड्डा और देवघर। इसका उत्तर है ऑप्शन ए लातेहार, चतरा, पश्चिमी सिंहभूम और कोडरमा। आज का उनतीसवां नंबर प्रश्न है, प्रतिशतता के आधार पर सबसे कम वन क्षेत्र वाले चार जिले क्रमशः हैं। Option A Pakur, Jamtara, Deoghar, Dhanbad. Option B Dhanbad, Garhwa, Godda, Deoghar. Option C Jamtara, Deoghar, Dhanbad, Dumka. Option D Purvi Singhbhum, Pakur, Koderma, Dhanbad. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी जामताड़ा, देवघर, धनबाद और दुमका।
दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज का अंतिम प्रश्न। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 श्रृंखला की निम्नलिखित में से कौन से नंबर की रिपोर्ट है? Tenth report, twelfth report, fourteenth report अथवा सिक्सटीन्थ रिपोर्ट। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी सिक्सटीन्थ रिपोर्ट। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जुड़े रहिए jharkhand update के साथ। धन्यवाद।